नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Amazing educationnews में। दोस्तों, अनुदेशक और शिक्षा मित्रों का जो डाटा है पोर्टल पर वो अभी भी अधूरा है। इस चीज को लेकर मैंने इससे पहली वाली वीडियो में भी आपको बताया था कि इकतीस अगस्त तक पूर्ण करने के लिए हर हाल में कहा गया है कि अनुदेशक और शिक्षा मित्रों का जो ब्यौरा मानव संपदा पोर्टल पर दर्ज है उसको पूरा करा लिया जाए और इसमें जो भी त्रुटि है उसको भी सही करा लिया जाए। इस खबर को आज न्यूज़पेपर में भी निकाला गया, आपकी स्क्रीन पे ही है। देखिए, बेसिक शिक्षा विभाग में अनुदेशकों और शिक्षा मित्रों का ब्यौरा मानव संपदा पोर्टल पर दर्ज कराने के निर्देश दिए गए हैं, लेकिन कई जिलों में इसमें रुचि नहीं ले रहे हैं। अंशकालिक अनुदेशकों की समीक्षा में पता चला है कि सत्रह जिलों में ही डेटा फीड किया गया है, पर डेटा अस्सी फीसदी से भी कम है। महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद ने इस पर नाराजगी जताते हुए सभी जिलों को इकतीस अगस्त तक पूर्ण विवरण पोर्टल पर दर्ज कराने के निर्देश दिए हैं। इसके बाद पूरी डिटेल दे रखी है कि कितने अनुदेशक हैं और कितनों का डेटा अभी तक भरा गया है और कितने रह गए हैं। इसके साथ साथ में जिले बार भी ये पूरी चीज दे रखी है। इसके बाद एक चीज और लिख रखी है कि ब्यौरा दर्ज न होने से शिक्षा मित्रों व अनुदेशकों की सेवा पुस्तिका नहीं बन पाएगी और भविष्य में वेतन भुगतान पूरी तरह ऑनलाइन करने में भी दिक्कत आएगी। इसके साथ साथ में जो आपके आगे की प्रक्रिया है, जैसे आपका जो ट्रांसफर का ऑर्डर है, जो ट्रांसफर की पूरी प्रक्रिया है, उसमें भी विलंब आएगा। तो ये चीज आप अपने पर ही लेकर चलें कि आपको अपना डेटा भी सुरक्षित कराना है, इसके साथ साथ में जो सब्जेक्ट मैपिंग वाला काम है उसको भी पूरा कराना है। आप इसमें किसी भी चीज को लेकर ना बैठे कि ये काम किसी और का है, आप खुद ही वहां जाइए और अपनी चीज को पता कर लीजिए, क्योंकि ये काम खुद आपका है जो आपको आगे आने वाले भविष्य में काम में आएगा, इसलिए इस पे जिम्मेदारी भी आप ही की बनती है। इससे पहली वाली वीडियो में भी मैंने आपसे यही रिक्वेस्ट करी थी और अब भी मैं आपसे यही बात कहूंगा कि अगर जिन शिक्षा मित्रों और अनुदेशकों का डेटा अभी तक पोर्टल पर सही से नहीं भरा गया है, जिनकी सब्जेक्ट मैपिंग नहीं हुई है, और अगर आपने अभी तक ये त्रुटि वाला काम चेक नहीं किया है तो प्लीज इसको चेक कर लें। कोई भी अगर कमी है तो उसको पूरा करा लीजिए। इकतीस तारीख डेट दी गई है, इसके बाद आपका ये विवरण जो है वो सही नहीं किया जाएगा और सब्जेक्ट मैपिंग वाला काम भी नहीं हो, हो पाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन जरूर दबा लें। धन्यवाद।